हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने चैनल FANTASY DOORDARSHAN में। चलिए बात करते हैं आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NIGW versus BOTW women's का पूरा मैच का ए टू जेड डिटेल्स बात करेंगे। घाघा इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का रहने वाला है, रवांडा का स्टेडियम है। पिच बिहेवियर की बात करूँ, ओवरऑल बॉलिंग का रहने वाला है। स्पिनर्स को थोड़ा सपोर्ट मिलता है। स्पिनर्स को क्यों सपोर्ट मिलता है भाई और पेसर्स को क्यों नहीं मिलता? क्योंकि पेसर्स को इसलिए नहीं मिलता क्योंकि यहाँ पर पेसर्स जब बॉलिंग करते हैं तो पिच कुछ इस प्रकार का है कि उस बॉल को वो पेसर्स पेसर्स फुल टॉस फेंकते हैं, लेकिन वो पूरा एकदम बैटर्स के लिए एकदम सपोर्टेबल बॉलिंग बन जाता है, जिसके कारण क्या है वो बैट पे लगकर सीधा बाउंड्री के बाहर जाता है, जिसके कारण वो पिटा जाते हैं। तो पेसर्स को यहाँ पर पिटाई होता है अच्छे से। और बात की जाए स्पिनर्स की, तो स्पिनर्स का यहाँ अच्छा खासा प्रदर्शन है, क्योंकि स्पिनर्स में सिर्फ एक तरीके का बॉलिंग नहीं होता है, कई तरीके का बॉलिंग होता है, जिसके कारण थोड़ा सा स्पिनर्स को यहाँ पर ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। लाइक टारगेट भाई हमने इस वीडियो को यूनिक तरीके से बनाया, तो वीडियो में लगातार बने रहिएगा। लाइक टारगेट 200 का है, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आपका चैनल हो या फिर आपका इंस्टाग्राम पेज हो या फिर आपका फेसबुक पेज हो, कहीं भी आप इसको शेयर कीजिए। और लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है टेलीग्राम का, आप वहाँ पर ज्वाइन कर ज्वाइन कर सकते हो हमारे चैनल को, क्योंकि फाइनल अपडेट जो भी होगी हमारी या फिर इंजरी अपडेट या फिर कुछ इन्फॉर्मेशन हमको मिलती है मैच से रिलेटेड, तो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया जाएगा। या फिर आप सर्च कर सकते हो, ये डिस्क्रिप्शन पे लिंक पे क्लिक कर कर आप नहीं ज्वाइन कर पा रहे हो तो आप सर्च कर सकते हो at the rate fantasy Doordarshan, जाकर टेलीग्राम में सर्च करना है आपको, नीचे ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, ज्वाइन पे क्लिक करोगे तुरंत आप ज्वाइन हो जाओगे हमारे चैनल को। अब बात करते हैं भाई वीडियो की, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप करके मत देखिएगा, वरना आपको बिल्कुल समझ में नहीं आने वाला है। वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो नाइजीरिया वुमेन्स के रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं। चार मैच जीत हार कर और एक मैच लास्ट का जीत कर आ रही है भाई नाइजीरिया वुमेन्स की प्लेयर्स की। अब यहाँ रिकॉर्ड की बात कर ले कौन कौन सा वो मैच था, तो फर्स्ट जो मैच हुआ Nigeria women's versus R W A women's का, तो एक सौ दो पे आठ विकेट नाइजीरिया वुमेन्स का गिरा, आर डब्ल्यू ए वुमेन्स का एक सौ आठ पे सात विकेट गिरा। मतलब बराबर का मुकाबला देखने को मिला था, लेकिन यहाँ पर R W A, R W A women's ने नाइजीरिया वुमेन्स को सिक्स रन से बीट कर दिया। अब सेकंड जो मैच हुआ भाई Nigeria women's versus can women's का, तो एक सौ नौ पे पाँच विकेट नाइजीरिया वुमेन्स का था, कैन वुमेन्स का एक सौ दस पे दो विकेट था। अठारह दशमलव एक ओवर ने इन्होंने कंप्लीट कर दिया एक सौ दस पे दो विकेट, मतलब इनके ओपनर्स अच्छा खासा प्रदर्शन दे गए, लेकिन फिर भी नाइजीरिया वुमेन्स ने इनको अच्छा खासा टक्कर दिया। के ई एन डब्ल्यू वर्सेस मतलब के ई एन डब्ल्यू ने बीट कर दिया नाइजीरिया वुमेन्स को एट विकेट से। थर्ड जो मैच हुआ भाई Nigeria women's versus N A M W women's का, यहाँ पर बावन पे आठ विकेट नाइजीरिया वुमेन्स का गिरा, लेकिन N A M W women's का फिफ्टी सिक्स पे टू विकेट्स गिरा नाइन पॉइंट टू ओवर में। N A M W women's ने यहाँ नाइजीरिया वुमेन्स को फोर रन से बीट कर दिया। फोर्थ जो मैच हुआ भाई Nigeria women's versus R W A women's का वापस मैच हुआ, यहाँ पर भी आपको टफ मुकाबला देखने को मिला, लेकिन आर डब्ल्यू ए वुमेन्स ने नाइजीरिया वुमेन्स को यहाँ फिर बीट कर दिया फोर विकेट से। फिफ्थ जो मैच हुआ भाई Nigeria women's versus R W A women's का, तो यहाँ पर नाइजीरिया वुमेन्स ने फाइनली आर डब्ल्यू ए वुमेन्स को तीसरे बार में खाली बीट कर पाया, वो भी तेरह रन से ज़्यादा का स्कोर नहीं कर पाई थी। आर डब्ल्यू ए को यहाँ पर नाइजीरिया को क्या है सेकंड इनिंग में बैटिंग मिल गया, तो बैटिंग कारण अच्छा खासा प्रदर्शन दे दिया, चेजिंग इनको अच्छा लगता है। आर डब्ल्यू ए वुमेन्स को यहाँ फर्स्ट इनिंग में बैटिंग मिला, जिसके कारण इनका बॉलिंग थोड़ा सा कमज़ोर है, बॉलिंग टीम्स इन, इनके टीम्स में बॉलर थोड़े से कमज़ोर है, जिसके कारण इनको अच्छा खासा विकेट वगैरह नहीं मिल पाया, इसके ओपनर्स अच्छा खासा प्रदर्शन दे पाए, जिसके कारण इनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा ही निकला। अब बात करते हैं B O T W versus V O T women's का, बोर्ड वुमेंस का। टोटल मैच का रिकॉर्ड आपको शो हो रहा होगा यहाँ पर, हर मैच ये हारते हुए आ रही है भाई। लेकिन मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ, किसी भी प्लेयर्स के या फिर किसी भी टीम के रिसेंट फॉर्म पे मत जाइएगा, क्योंकि देखो ये जो भाई बी ओ टी वुमेंस मान लो इसी टीम को पकड़ लेते हैं हम, ये जो टीम है भाई ये लगातार हारते हुए आ रही है। लेकिन अगर मान लो आपको इस टीम का कप्तान बना दिया जाए और आपको आपका टीम रेगुलर हारते हुए आ रहा है, तो आपके ऊपर क्या किस प्रकार का दबाव रहेगा, एक बार सोच कर देखिएगा। आपके प्लेयर्स के ऊपर किस प्रकार का दबाव रहेगा यार, एक बार सोच कर देखिएगा। पॉइंट टेबल में उनका क्या है रिकॉर्ड है, क्या स्कोर है, क्या उनका रैंक है, तो ये कुछ इस प्रकार का दबाव रहता है जिसके कारण परफॉर्मेंस कुछ ना अलग लेवल का बन जाता है। तो ये बात को ध्यान में रखते हुए टीम बनाइएगा। अब इधर बात करें रिकॉर्ड की, तो रिकॉर्ड का देख सकते हो यहाँ पर। लेकिन एक चीज़ मैं बोलूँ, बी ओ टी वुमेंस का ना अच्छा खासा मतलब रंग रन सौ से ऊपर आज तक देखने को नहीं मिला मुझे। जितना भी इधर रिकॉर्ड देख रहा हूँ, दिखा रहा हूँ यार आपको, इसमें सौ से ऊपर आपको नहीं देखने को मिलेगा। एक आध मैच में ही मिलेगा, वो भी नहीं है भाई। सब मैच में ये नब्बे, अड़सठ, उनतीस, तिहत्तर, सब में दस दस विकेट, सात सात विकेट, मतलब इनका थोड़ा सा बैटिंग और बॉलिंग ऑर्डर दोनों कमज़ोर है। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा इसके बॉलर्स थोड़े से तगड़े हैं, इन पे आपको क्या करना है, बैटर्स को छोड़ना है, आपको ऑलराउंडर और बॉलर्स के साथ जाना है बीओटी वुमेंस के तरफ से, क्योंकि बीस ओवर का मैच है, अच्छा खासा प्रदर्शन आपको देखने को मिल सकता है। अब यहाँ बीओटी वुमेंस का बात की जाए तो यहाँ पर नब्बे पे सात विकेट गिरा N M W women's के साथ, एक सौ पचपन पे एक विकेट गिरा था नाम वुमेंस का, और यहाँ पर नाम वुमेंस ने बॉड वुमेंस को पैंसठ रन से बीट कर दिया। सेकंड जो मैच हुआ भाई यहाँ पर B O T women's versus can women's का था, अड़सठ पे नौ विकेट गया भाई। फिर कैन वुमेंस का यहाँ पर इकहत्तर पे एक विकेट गया, मतलब ईजिली यहाँ पर एक एक विकेट से आराम से मतलब इनके ओपनर्स ही अच्छा खासा प्रदर्शन बोर्ड वुमेंस के सामने देते जा रहे हैं। केन वुमेंस ने यहाँ बीट कर दिया बोर्ड वुमेंस को नाइन विकेट से। थर्ड जो मैच हुआ भाई board women's versus raw women's का, तो यहाँ पर उनतीस पे दस विकेट गिरा बोर्ड वुमेंस का, और रॉ वुमेंस का यहाँ इकतीस पे दो विकेट गिरा। मतलब आप देख सकते हो यार रॉ वुमेंस भी यहाँ पर से बोर्ड वुमेंस को ईजिली चेस कर गई, आठ विकेट से बोर्ड को हरा दिया रॉ वुमेंस ने। फोर्थ जो मैच हुआ भाई board women's versus can women's का, तो यहाँ पर तिहत्तर पे दस विकेट गिरा बोर्ड वुमेंस का, कैन वुमेंस का एक सौ तेईस पे सात विकेट गिरा, मतलब कैन वुमेंस ने यहाँ इजीली पचास रन से बीट कर दिया बोर्ड वुमेंस को। फिफ्थ जो मैच हुआ भाई board women's versus can women's का, तो सड़सठ पे पाँच विकेट बोर्ड वुमेंस का गिरा, कैन वुमेंस का यहाँ पर सतहत्तर पे चार विकेट गिरा, कैन वुमेंस ने बीट कर दिया बोर्ड वुमेंस को ग्यारह रन से यहाँ वापस। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि यहाँ पर आप क्या करना मालूम, आपको सिर्फ एक ही चीज़ करना भाई, इनकी टीम्स की तरफ से आपको प्लेयर्स को थोड़ा सा रखना है अपने ग्रैंड लीग, क्योंकि एक आध टीम में रखना, ज़्यादा ज़्यादातर बॉर्ड वुमेंस के तरफ से प्लेयर्स को रखना, क्योंकि सभी यूट्यूबर आपको क्या बोलेंगे भाई आप क्या एक काम करो बॉर्ड वुमेंस के प्लेयर्स को बहुत कम रखना अपनी टीम में, नाइजीरिया वुमेंस को बहुत ज़्यादा अपनी टीम में रखना, क्योंकि क्या है नाइजीरिया वुमेंस की टीम थोड़ी स्ट्रॉन्ग है, इनका बैटिंग और बॉलिंग दोनों का स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग है, थोड़ा सा बैलेंस टीम टाइप का लग रहा है, तो आप नाइजीरिया वुमेन्स की तरफ से रखिएगा। लेकिन मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ बॉट वुमेन्स की तरफ से रखिएगा, क्योंकि मैं जानता हूँ यार हर बार जो जीतता है वो थोड़ा यूनिक टीम लगाता है और यूनिक तरीके का वीडियो देखकर आता है, तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। आ, मैं आपको बिल्कुल बोल रहा हूँ बॉट वुमेन्स के तरफ से अपने एक आध टीम में ट्राई कीजिएगा, ज़्यादातर बॉट वुमेन्स के प्लेयर्स को रखिएगा। अगर आप ग्यारह टीम लगाते हो तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। अब इधर मैं आपको बता दूँ प्रोबेबल इलेवन क्या है और इनका रिकॉर्ड क्या है। तो फर्स्ट में आ जाता है भाई नाइजीरिया वुमेन्स का, इनका प्रोबेबल इलेवन और इनका फैंटेसी पॉइंट का स्कोर क्या है और मैच का रिकॉर्ड क्या है। तो फेवर इजिंग इजिमिंग आ जाते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से, चार मैच में छप्पन रन है प्लस एक विकेट है। फिर ए इगबोई भी आ जाते हैं भाई, आठ मैच में छिहत्तर रन है इनका भी, ये भी अच्छा खासा प्रदर्शन देती हुई दिख रही हैं। लेकिन फिर समाथ अगजुमा आ जाते हैं, चार मैच में तिरालीस रन दी है। और ओ असिका है, ये भी अच्छी प्लेयर है, तीन मैच में भाई तेईस रन दे चुकी है। ब्लेसिंग इति में है, पाँच मैच में तिरालीस रन दे चुकी है, तीन विकेट भी ले जा चुकी है। मिरेकल इमोमल है, चार मैच में भाई बाईस रन है प्लस तीन विकेट ले जा चुकी है। सलमन संडी है, छः मैच में सड़सठ रन है प्लस एक विकेट है भाई। और फिर उसके बाद ई सैंडी है आपके, चार मैच में उन्नीस रन है। फिर जे एफोसा है आपकी, सात मैच में पाँच रन है प्लस चार विकेट है भाई। फिर ए एबोलर है, सिक्स मैच में दो रन है प्लस चार विकेट है भाई। फिर मैरी डेमोंड है, चार मैच में उन्नीस रन है प्लस दो विकेट है। कुछ इस प्रकार का इनका थोड़ा सा लाइनअप है। आप, आपको कैप्टन वाइस कैप्टन का सजेशन मैं दे दूंगा, आप इनमें से जो आपको प्लेयर अच्छा लगे, जिसको आप अपनी टीम में रखना चाहो, आप उसको ट्राई कर सकते हो। मैं आपको यहाँ पर स्टैट्स वगैरह बता दिया हूँ, ठीक है। तो आपको ए टू जेड प्लेयर का यहाँ पर स्टैट्स मिल जाएगा। यदि कोई प्लेइंग लाइनअप में चेंजेस होता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट करूँगा और वहीं पर उसका स्टैट्स वगैरह बता दूंगा। अब आपको बता दूँ टॉप बॉर्डर के बैट्समैन कौन कौन से रहने वाले हैं। तो एफ एजिबिंग है, फिर ओ आसिका है, फिर ब्लेसिंग इतिम है। मिडिल ऑर्डर में एस सैंडी आते हैं, ई सैंडी आते हैं, फिर उसके बाद एस अजुगमा आते हैं। फिर बॉलर्स में देखा जाए तो बी एतिम आती है, फिर जे ओफोसा आते हैं, फेवर एजीबी आते हैं, मैरी डेसमंड आते हैं, मेरेकल एमोल हैं, फिर आस्था एबुलर है। तो कुछ इस प्रकार का इनका लाइनअप है। फिर उसके बाद बोट्सवाना वुमेन्स का देख लिया जाए तो लॉरा मॉफ मॉफकेडी है, चार मैच में छप्पन रन है भाई। बोंतले मैदिम्बे है, सिक्स मैच में छत्तीस रन है भाई। फ्लोरेंस समयंका है, पाँच मैच में चौबीस रन है। फिर बोथे फ्रीमैन है, आठ मैच में छप्पन रन है भाई। जैकलिन कैगैन है, फिर आठ मैच में अड़तालीस रन। कॉलिंग मैकेबो है, नौ मैच में बारह रन है भाई। फिर उसके बाद सिमलेस मोसवी है, सिक्स मैचेस में पैंतालीस रन है। बोतमोया मपेड़ी है, पाँच मैच में चार विकेट है प्लस चौदह रन है। फिर एथला मकगोली है, चार मैच में दो विकेट है प्लस उन्नीस रन है। फिर उसके बाद आते हैं ट्वेल्व सदराक है, सात मैच में सिक्स विकेट है प्लस उनतीस रन है भाई, टॉप प्लेयर है आपके लिए। ओ कैतमंगा है, बारह मैच में नौ विकेट है प्लस पैंतालीस रन है। तो आपको पूरा क्लियर हो गया होगा मे बी। और टॉप ऑर्डर के बैट्समैन कौन कौन से हैं, इधर एस माइका है, एफ मोफकेडी है, फिर सिमलेस मोसवो है। मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन कौन है, जैकलिन केगैंग है, मो बी मपेड़ी है, फिर ए मोकले है, फिर उधर बॉलर्स के तरफ से देखा जाए तो ओनी कसमंग है, ए मकगोले है, फिर बोत्सोबे मोपेड़ी है, टोलो सड्रैक है, फिर एस मोसेओ है, फिर बी फ्री मैन है। तो कुछ इस प्रकार का इनका बॉलर्स है। टीम एट्रीब्यूटीज़ की बात की जाए तो नाइजीरिया वुमेन्स आठ मैचेस खेल चुकी है, इसके हिसाब से बैलेंस टीम थोड़ी दिख रही है मुझे नाइजीरिया वुमेन्स की। मैं आपको पहले ही बताया था, मैच स्टार्ट मतलब एनालाइज करते समय ही बता दिया था आपको, बैलेंस टीम नाइजीरिया वुमेन्स की है। लेकिन बॉड वुमेन्स का जो अभी आपको रिसेंट जो स्टैट्स बताया प्लेयर्स की, तो उसके हिसाब से गुड अटैकिंग बॉलर्स आपको देखने को मिले होंगे। अब टी ट्वेंटी मैचेस का एवरेज स्कोर की बात की जाए तो 99 है, लेकिन एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 110 जा सकता है यदि नाइजीरिया वुमेन्स पहले बैटिंग करती है तो। टॉस विनर ऑप्शन करेगा बॉल पहले का, क्यों क्यों करेगा? अगर बॉल पहले का ऑप्शन किया तो 60 परसेंट चांस है उसका, और जीतने का चांस बताऊं अगर पहले बैटिंग करता है तो 60 परसेंट है। अब इधर बता दूं आपको बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन का सजेशन कौन कौन से रहेंगे आपके लिए। तो ब्लेसिंग इतने में आ जाते हैं फर्स्ट नंबर पे, इकतालीस रन है, तीन विकेट है। जो अफसा आ जाते हैं आठ रन है प्लस तीन विकेट है। फिर एस सैंडी आ जाते हैं छप्पन रन है भाई, जीरो विकेट है। फिर एफ सैनियका आ जाते हैं बत्तीस रन है प्लस जीरो विकेट है। एस मोसोऊ आ जाते हैं तीस रन है प्लस जीरो विकेट है। वी मपेड़ी आ जाते हैं इक्कीस रन है प्लस जीरो विकेट है। अब लास्ट में हम बात करते हैं ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग का जो टीम रहने वाला है हमारा dream11 के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको शो करूंगा। एक चीज़ और आपको आपको बता दूं, सारा अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, तो अभी तक नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाइए, बिल्कुल डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate fantasy Doordarshan. चलिए बात करते हैं अपना dream11 का ग्रैंड लीग स्मॉल लीग टीम क्या रहने वाला है। तो भाई कुछ इस प्रकार से मैंने टीम बनाया अपना, थोड़ा देख सकते हो इसको आप ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो और स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, बिल्कुल आपको फ्री छूट है। कैप्टन और वाइस कैप्टन का सजेशन मैं आपको वीडियो में दे चुका हूं, तो उसके हिसाब से आप रख लीजिएगा अपने टीम में। यदि आप देखकर नहीं आए वीडियो को, लास्ट में आ गए भाई स्किप करके वीडियो, तो आप वापस जाकर देख लीजिएगा, वरना आपको बिल्कुल कुछ समझ में बिल्कुल नहीं आने वाला है, तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। ये हमारा कुछ ग्रैंड लीग का टीम है, इसमें कुछ चेंजेस कर दोगे तो आपके लिए स्मॉल लीग का बन जाएगा। एक मिनट में आपको चेंजेस दिखा दूँ थोड़ा सा। इधर से मैं भाई ऑलराउंडर सेक्शन से थोड़ा सा चेंजेस करना चाहूँगा। इधर से बी मपेड़ी की जगह भाई मोकलेते के साथ जाऊँगा, और सैंडी की जगह भाई इधर से मोसेओ के साथ जाऊँगा, और इधर से कंगस्तान है इसकी जगह भाई मैं सैंड्रैक के साथ जाऊँगा, और बेलर है इसको ड्रॉप इसको ड्रॉप नहीं करूँगा, इधर से सैंड्रैक को ड्रॉप करके इधर से आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बैटिंग सेक्शन से आ जाते हैं, ओसिका के साथ जाऊंगा। तो कुछ इस प्रकार का मेरा टीम रहने वाला है स्मॉल लीग का। आ, आपको फाइनल अपडेट टेलीग्राम पर ही मिलेगा, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। बिल्कुल भी वीडियो को स्किप करके नहीं देखने के लिए धन्यवाद आपका। चलिए मिलते हैं फिर हमारे नेक्स्ट वीडियो में। कैप्टन वाइस कैप्टन का सजेशन आपको दे चुका हूँ। ये कुछ इस प्रकार का फाइनल मेरा स्मॉल लीग का टीम रहने वाला है, आप देख सकते हो, आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। ये स्मॉल लीग है, ग्रैंड लीग का टीम मैं आपको शो कर चुका हूँ। ठीक है गाइस, मिलते हैं फिर हमारे नेक्स्ट वीडियो में नए एनालिसिस के साथ। तब तक की फिर जय।